हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं हमारे जो देश के प्राइम मिनिस्टर है, राइट, मोदी जी। तो आप सभी लोगों ने देखा होगा वो डेली बेसिस के ऊपर वीडियो कॉन्फ्रेंस से हर एक सेक्टर, अलग-अलग सेक्टर से रिलेटेड कुछ ना कुछ यहाँ पे बातें करते हैं। मतलब आप लोगों ने देखा होगा बीच में उन्होंने यहाँ पे अनाउंसमेंट की थी किससे रिलेटेड, फार्मा सेक्टर से रिलेटेड जो पीएलआई स्कीम थी उसको यहाँ पे मंजूरी दी। आप लोग चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। पिछले कई चार पाँच दिनों के भी अगर आप लोग उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस देखोगे तो आप लोगों को समझ में आएगा। तो फार्मा सेक्टर से रिलेटेड उन्होंने बातें की। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये क्या है, लैपटॉप, इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट से रिलेटेड लैपटॉप, या फिर अगर हम लोग टैबलेट्स की बात करें, राइट, इससे रिलेटेड भी पीएलआई स्कीम से रिलेटेड यहाँ पे सरकार ने मंजूरी दी, ये भी उन्होंने इससे रिलेटेड अनाउंसमेंट की थी, राइट। इसके बाद हम लोगों ने देखा था डिक्सन टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रिक, अ, जो इक्विपमेंट्स है, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स, उससे रिलेटेड जितने भी स्टॉक थे हम लोगों को अच्छा खासा तेज़ी उनमें देखने को मिली थी। देन उन्होंने और भी कुछ अलग-अलग सेक्टर की बातें कही थी, जैसे कि इंश्योरेंस, इंश्योरेंस से रिलेटेड हम लोगों ने एफडीआई से रिलेटेड भी बातें देखी थी, लिमिट फॉरेन इन्वेस्टर के लिए बढ़ा दी गई है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्होंने यहाँ पे डिफेंस के लिए आप लोगों ने देखा था, डिफेंस के लिए उन्होंने नेगेटिव लिस्ट जारी की थी। उन्होंने ये भी कहा था कि इंपोर्ट्स अभी हम लोग यहाँ पे कम कर रहे हैं, राइट। इनफैक्ट अभी हम लोगों का जो फोकस रहेगा वो एक्सपोर्ट के ऊपर रहेगा, आत्मनिर्भर भारत का नारा उन्होंने लगाया था। सो दोस्तों, अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे और भी बहुत सारी चीज़ें इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड उन्होंने बातें की थी। सो ये ऐसे बहुत सारे सेक्टर आप लोगों को मिल जाएंगे जिससे रिलेटेड जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने यहाँ पे बहुत सारी पॉजिटिव मतलब अपॉर्चुनिटीज़ वाली बातें यहाँ पे की थी। कुछ सेक्टर ऐसे हैं जो कि हम लोग कह सकते हैं वीक है करके, मतलब इंडिया को एक्सपोर्ट करना फिलहाल तो नहीं पड़ रहा है बल्कि इंपोर्ट करना पड़ रहा है, मतलब हम लोग को बाहर से मंगाना पड़ रहा है। एंड इसके वजह से आप लोगों को पता है ट्रेड डिफिसिट का भी इश्यूज हो रहे हैं, राइट। उसी के साथ साथ अगर आप इंपोर्ट कराते हो आप लोगों को पे करना पड़ेगा। तो ओवरऑल यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो अलग-अलग सेक्टर से रिलेटेड वो यहाँ पे कुछ ना कुछ बातें यहाँ पे अच्छी कर रही है। अभी मैं और एक लेटेस्ट सेक्टर की बात करूँ तो इंफ्रा सेक्टर से रिलेटेड, इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड भी उन्होंने बीच में बातें की थी। सो ओवरऑल ऐसे सेक्टर्स की अगर हम लोग बात करें तो एक और एक सेक्टर ऐसा है दोस्तों जिससे रिलेटेड उन्होंने अभी तक कोई जिक्र नहीं किया है, बट डेफिनेटली वो फ्यूचर में इससे रिलेटेड बात यहाँ पे कर सकेंगे। सो वो एग्जैक्टली कौन सा सेक्टर है उसके बारे में हम लोग जानना जरूर चाहेंगे, बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगर आप चाहो तो STOCK MARKET CLASSES को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। उसी के साथ साथ आज के दिन भी आप देख सकते हैं बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे आ चुके हैं। कोई भी अगर आपका वीडियो मिस हो गया होगा तो आप ज़रूर नीचे लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे जाके उसको खुद को अपडेट यहाँ पे कर सकते हो। सो दोस्तों, जितने भी सेक्टर अभी तक हम लोगों ने यहाँ पे देख लिए उसमें से एक ऐसा सेक्टर है, राइट, जो कि है केमिकल सेक्टर। यस दोस्तों, केमिकल सेक्टर से रिलेटेड प्राइम मिनिस्टर जी ने अभी तक कुछ भी बातें यहाँ पे नहीं की है। एंड केमिकल सेक्टर की खासियत अगर मैं आपको बता दूं, ये कोई स्ट्रगलिंग वाला सेक्टर नहीं है। यस दोस्तों, केमिकल सेक्टर बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहा है। इनफैक्ट जब कोविड यहाँ पे शुरुआत हुई थी तो यहाँ पे चाइना को ऑल्टरनेटिव यहाँ पे इंडिया ही केमिकल्स से रिलेटेड यहाँ पे काम कर रहा था। इतना बड़ा ये सेक्टर है, मतलब ये स्ट्रगलिंग सेक्टर नहीं है कि सरकार यहाँ पे मदद कर दे करके। सो ये ऐसा सेक्टर है जो कि इंडिया की आप चाहो तो एक स्ट्रेंथ भी बोल सकते हो। एंड अगर इसके ऊपर अगर प्राइम मिनिस्टर जी ज़रा फोकस डालेंगे, सरकार फोकस डालेगी, जो कि फ्यूचर में कभी ना कभी होगा, तो दोस्तों इस सेक्टर को ज़बरदस्त यहाँ पे बूस्ट मिल सकता है। ये एक ऐसा सेक्टर है दोस्तों जहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, यहाँ पे एक्सपोर्ट करने के चांसेस और भी हम लोग बढ़ा सकते हैं। केमिकल सेक्टर से रिलेटेड डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है एंड इंडिया में अगर आप देखोगे तो केमिकल सेक्टर से रिलेटेड बहुत सारे Stocks है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, राइट। मतलब मैं आप लोगों को लेके जाना चाहूँगा, ये देखिए अभी कितने सारे Stocks है दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा ये वीडियो की लेंथ कम पड़ जाएगी, इतने सारे Stocks है, राइट। बट फिर भी हम लोग यहाँ पे ऊपर ऊपर से कुछ जाने पहचाने नाम देखेंगे एंड ये मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, ये मैं सिर्फ आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा। आप मुझे चाहे तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि अच्छे क्वालिटी वाले केमिकल सेक्टर के कौन से Stocks है। जैसे कि मैंने आपको हमेशा सीखा है, हम लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे फिल्टरेशन लगानी है, जैसे कि डेट फ्री अगर आप चाहोगे तो उसको सिलेक्ट कर सकते हो, लार्ज कैप रहेगा तो उसको सिलेक्ट कर सकते हो, सेवन पैरामीटर जो मैंने आपको सिखाया है वो लगा के देख लेना, मतलब जिसका चार्ट पैटर्न बहुत ही स्ट्रांग है उसको आप लोग पिक कर सकते हो। सो ऐसे आप लोग चेक करोगे, प्रमोटर की होल्डिंग अच्छी है, बैलेंस शीट बहुत ही स्ट्रांग है, ऐसे Stocks को अगर आप लोग पिक करोगे तो आप ज़रूर दोस्तों यहाँ पे आगे बढ़ सकते हो, क्योंकि मैंने इसके पहले भी आपको बताया था जो केमिकल सेक्टर है ना वो हर एक इसमें डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली यूज़ होता है, हर एक इसमें। जैसे मैंने आपको बताया था पेंट सेक्टर में भी देखा जाए तो केमिकल्स यूज़ होते हैं, राइट। उसी के साथ साथ खाने पीने की चीज़ों में भी केमिकल्स यूज़ होते हैं, फॉर्मेट अलग हो सकता है बट केमिकल्स हम लोगों को देखने को मिल जाते हैं, राइट। उसी के साथ साथ अगर देखा जाए तो फर्टिलाइज़र, फार्मा सेक्टर एंड उसी के साथ साथ देखा जाए तो एग्रीकल्चर सेक्टर, उसमें भी केमिकल्स यूज किए जाते हैं, राइट। जितने भी सेक्टर अगर आप लोग देखोगे, सीमेंट से लेके इंफ्रा से लेके हर एक इसमें केमिकल्स का इस्तेमाल यहाँ पे होता है। सो दोस्तों यही कहना चाहूँगा कि prime minister definitely chemical sector से रिलेटेड कोई ना कोई बड़ा अनाउंसमेंट फ्यूचर में ज़रूर यहाँ पे कर सकते हैं। एंड सबसे बेस्ट बात, अगर नहीं भी करेंगे क्या फ़र्क पड़ता है, ये खुद से ही इतना बड़ा सेक्टर है, ऑलरेडी ये आत्मनिर्भर भारत वाला सेक्टर है, इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देता है। एंड मैक्सिमम कंपनी आप देखोगे तो इंडिया वाली ही मिलेंगी। तो अतुल लिमिटेड आप देख सकते हो, विनाती ऑर्गेनिक देख सकते हो, टाटा केमिकल्स देख सकते हो, बहुत सारे आरती इंडस्ट्रीज है, रोजरी बायोटेक तो अभी हम लोग को लिस्ट होते हुए देखने को मिली थी, हिमाद्री, दीपक नाइट्रेट आप देख सकते हो, दीपक नाइट्रेट तो अभी हम लोग को एफ एन ओ भी एंटर होते हुए देखने को मिला है, नवीन फ्लोरिन इंटरनेशनल लिमिटेड ये भी एफ एन ओ का प्लेयर बन चुका है। बहुत सारे दोस्तों, मैं तो आप लोगों को ऊपर ऊपर से आप देख सकते हो यहाँ पे। उसी के साथ साथ अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, सुदर्शन केमिकल्स भी है, डी आई सी भी है। देन अगर हम लोग यहाँ पे और आगे यहाँ पे बढ़ते हैं, राइट, तो यहाँ पे नाम तो सामने नहीं है, पिडिलाइट इंडस्ट्री। अभी पिडिलाइट क्या करती है, केमिकल से रिलेटेड काम करती है, राइट। पीआई इंडस्ट्री ये भी अगर देखें जाए तो एफ एन ओ में यहाँ पे इंटर होते हुए देखने को मिल रहा है। सो ये मैं सिर्फ आप लोगों को कुछ एग्जाम्पल बता रहा हूँ। यहाँ पे बहुत सारे, ये इतना लंबा सेक्टर है ना कि टाइम मतलब इत-, कम पड़ जाएगा, राइट, इतने ज़बरदस्त ये Stocks है।
सो दोस्तों मैं एग्जैक्टली बताने की कोशिश क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे जो केमिकल सेक्टर्स के जो स्टॉक्स है ना दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने बीच में एक वीडियो भी बनाया था जहाँ पे मैंने बताया था कि वॉरेन बफे उन्होंने यहाँ पे बोला है कि जो बिजनेस आपको समझ में नहीं आता उसमें निवेश मत करो। एंड केमिकल देखा जाए तो उसी टाइप का है, किसी ने केमिकल इंजीनियरिंग की होगी तो उनके लिए बहुत ही चुटकी वाला वो सब्जेक्ट रहेगा, राइट, बट बाकी लोगों के लिए तो पूरा बाउंसर ही जाएगा। सो ऐसे वक्त भी मैंने आपको बताया था जो क्वालिटी वाले स्टॉक्स है, जो फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, जो नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 पे आते हैं, ऐसे स्टॉक को भी अगर आप लोग पिक करोगे, एंड केमिकल सेक्टर में तो कंपटीशन मुझे ऐसा लगता है और किसी सेक्टर में हो ही नहीं सकता जितना केमिकल्स में है, राइट। तो एग्जैक्टली नंबर 1 नंबर 2 सिलेक्ट करना भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। सो यही कहना चाहूँगा कि केमिकल सेक्टर के स्टॉक अगर आपके पास रहेंगे तो ज़रूर उसको होल्ड करना। यहाँ पे हम लोगों को डेफिनेटली कभी ना कभी फ्यूचर में एक ज़बरदस्त न्यूज़ यहाँ पे सरकार के ओर से भी देखने को मिलेगी, क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे एक्सपोर्ट करने का यहाँ पे अगर कोई अच्छा सेक्टर है, यहाँ पे IT sector तो ज़बरदस्त एक्सपोर्ट करता है, आप सब लोगों को पता है, सर्विसेज देता है, उसी के साथ साथ केमिकल सेक्टर का भी बहुत बड़ा योगदान है। सो उसका भी ज़रूर यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं जिक्र यहाँ पे फ्यूचर में होगा ही होगा। तो ये भी बात आप लोगों ने यहाँ पे दिमाग में फिट करके रखनी चाहिए। एंड जैसे मैंने कहा दोस्तों, केमिकल सेक्टर के स्टॉक्स अगर आप देखोगे तो बहुत सारे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। आप अपनी पसंदीदा स्टॉक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स, अ, डिस्क्रिप्शन नहीं, कमेंट बॉक्स में भी आप लोग बता सकते हो, तो बाकी लोगों को भी पता यहाँ पे चल जाएगा। सो वीडियो को क्लोज करने से पहले आप लोग ये भी बोलोगे कि सर आप भी अपने पॉइंट ऑफ व्यू से तो एक दो केमिकल स्टॉक्स बता दो। जैसे मैंने कहा कि एक दो का नाम लेना भी बाकी स्टॉक्स के ऊपर अन्याय रहेगा, इतने क्वालिटी वाले, बट स्टिल चलो अगर मैं बोल दूँ तो लार्ज कैप में, लार्ज कैप में अगर देखा जाए तो पिडिलाइट इंडस्ट्री है, जैसे मैंने कहा डेफरी है, उनका बिजनेस भी देखा जाए तो एक टाइप का मोनोपोली है। अगर हम लोग ग्लू सेक्टर की बात करें तो मतलब फेविकॉल एंड ऑल दैट, उनको टक्कर देने वाले एज सच कोई देखने को नहीं मिला। ये लार्ज कैप की बात हुई। मिड कैप की बात करें तो आप सब लोगों को पता है नवीन फ्लोरिन इंटरनेशनल लिमिटेड गजब का स्टॉक है, आज भी आप देख सकते हैं एफएनओ में भी एंट्री हो चुकी है। उसी के साथ साथ पीआई इंडस्ट्री आप लोगों ने सुना होगा, वो भी अगर देखा जाए तो वो भी सॉलिड है। अतुल लिमिटेड है, वो भी ज़बरदस्त है। आरती इंडस्ट्रीज भी है। मैंने जैसे बोला ना, एक बार बोलना शुरू हो जाएगा तो ये लिस्ट रुकेगी नहीं, इतने सारे ये स्टॉक्स हैं। सो बताने का मकसद इस वीडियो का एक ही था कि प्राइम मिनिस्टर जी इससे रिलेटेड भी फ्यूचर में कभी ना कभी ज़रूर केमिकल सेक्टर का भी यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं जिक्र ज़रूर करेंगे, उसको भी यहाँ पे बढ़ावा ज़रूर देंगे, क्योंकि एक्सपोर्ट की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे IT के साथ साथ केमिकल्स का भी बहुत बड़ा योगदान हम लोग को फिलहाल देखने को मिल रहा है। सो, वापस कहना चाहूँगा, केमिकल्स के स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर यहाँ पे मतलब एक दो तो स्टॉक यहाँ पे रहने चाहिए, ये भी मैं आपको इससे पहले भी बोल चुका हूँ। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।